Hello friends, welcome back to KD ka Funda. My name is Kamaldeep. तो जैसा कि आपको पता है हमने DI की सीरीज स्टार्ट करी है, तो आज मैं एक और DI आप लोगों के लिए लेके आया हूं, ठीक है। तो देखते हैं जरा क्या है इस DI में। तो आज जो है आपकी ये Caslet DI होने वाली है। कौन सी DI जी? Caslet DI। और काफ़ी अच्छी ये DI है। तो आपका जो प्रीलिम लेवल का जो एग्जाम आने वाला है, चाहे वो PO का हो चाहे वो क्लरिकल का हो, RRB में IBPS RRB का जो PO क्लरिकल लेवल का एग्जाम आने वाला है, उसमें आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल ये DI रहने वाली है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, वीडियो को इसी टाइम पे पॉज कर लेना है और ट्राई इसको खुद से ट्राई करना है कि क्या आपसे ये बन पा रही है पूरी DI या नहीं, ठीक है। तो बात समझनी, समझिएगा, इसको पहले पॉज करिए वीडियो को, उसके बाद ये DI आपने सॉल्व करनी है। फिर कोई दिक्कत है उसके बाद वीडियो आप कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है जी। तो I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा करना क्या है। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूँ। I hope आप लोगों ने वीडियो पॉज किया होगा और इसको फिर सॉल्व किया होगा और बहुत से लोगों का हो भी गया होगा, ठीक है। थोड़ी सी ट्रिकी DI है, ज़्यादा मुश्किल है नहीं वैसे, अगर आप आराम से इसको एक एक चीज़ को ध्यान से करोगे तो आराम से ये समझ जाओगे, ठीक है। तो चलो समझते हैं जरा क्या दिया है। कहता देखो, in a shop there are four different colour water bottles, pink, green, yellow and red, placed in three rows R1, R2 and R3। तो अब देखो आपके पास क्या है, यहाँ पे चार बॉटल है, मैं लिख देता हूँ यहाँ से, ये पिंक है, है ना, फिर यहाँ पे दूसरी कौन सी है, फिर ग्रीन है, फिर कौन सी है, फिर येलो है, फिर कौन सी है, फिर आपकी रेड है। तो पिंक को मैं पी से रिप्रेजेंट करूंगा, ग्रीन को जी से रिप्रेजेंट करूंगा, येलो को वाई से और रेड को आर से, ठीक है। और अगर मैं रो की बात करूं तो इधर हम आर वन मान लेते हैं, ये आपका are to है और ये क्या है, आर थ्री है। जो जो चीज़ हमें मिलती रहेगी वो हम इसमें पुट करते रहेंगे, इस पूरे आपका जो टेबल है, ठीक है। ये टेबल आपको एक्चुअली बनाना है। अब आगे चलते हैं, क्या दिया कहता है number of bottles in each row is same. तो आर वन में जितनी बॉटल है उतनी ही are to में, उतनी ही आर थ्री में। यहाँ तक हमें ये लाइन क्लियर होगी होगी, डन। यहाँ पे उसने लिखा है देखो, number of bottle in each row is same. अब चलते हैं जरा फर्स्ट स्टेटमेंट की तरफ। कहता है number of pink bottles in R one. देखिए लिखने का तरीका देखिए, यहाँ पे भी मैं दो लाइन लगा देता हूँ, ठीक है।
क्या है देखो, number of pink bottles in R one is one more than the number of yellow bottles and green bottles in R one and R three respectively. तो एक ही स्टेटमेंट में दो स्टेटमेंट एक्चुअली, कि जो आर वन की पिंक बॉटल है वो एक ज्यादा है, किससे ज्यादा है एक, जो आपकी येलो बॉटल है कौन सी, आर वन की, और जो आपकी ग्रीन बॉटल है किसकी, आर थ्री की, दोनों से एक एक ज्यादा है ये, ठीक है। तो आप समझिए, यहां पे लिखता हूं आर वन पिंक माइनस, दूसरा क्या लिखना है देखो, अब आर वन येलो, कितने का डिफरेंस है, एक का। भाई ये वाली बड़ी है क्योंकि पिंक ज्यादा है किससे, येलो से, ये बोला हुआ है उसने, पिंक वाला ज्यादा है, आर वन का पिंक वाला ज्यादा है किससे, आर वन के येलो से। तो ये मैंने लिख दिया पहले स्टेटमेंट से। अगला क्या आया देखो, अगला फिर से अब ग्रीन बॉटल की बात हो रही है लेकिन आर थ्री की, तो दूसरी स्टेटमेंट यहां से निकल के आएगी, जो आर वन की पिंक बॉटल है वो यहाँ पे आर वन ही था एक्चुअली, वो आर थ्री की ग्रीन बॉटल से, देख लीजिए ग्रीन बॉटल की बात हो रही है, कितनी ज्यादा है, एक। तो यहां से ये दो स्टेटमेंट हमने निकाल ली। अब आगे चलते हैं, number of yellow bottles in R one is five less than the green bottles, yellow bottles and red bottles in R one, R two and R three. तो अगर आप इस स्टेटमेंट को समझ पाए तो देखिए जरा, जो येलो बॉटल है किसकी, आर वन की, वो पांच कम है, किससे पांच कम है, आर वन की ग्रीन बॉटल से, are to की येलो बॉटल से और आर थ्री की रेड बॉटल से। तो इसको लिखने का तरीका देखिए, अब आर वन की ग्रीन बॉटल, तो मैं इसको लिखूंगा देखो आर वन ग्रीन माइनस, अगला क्या है देखो, अगला है आपके पास आर वन येलो, तो माइनस आर वन येलो, ये किसके बराबर आ रहा है, तो ये आपके पास आ रहा है पांच के। वैसे ही are to की कौन सी बॉटल है, are to की आप देखोगे यहाँ पे येलो बॉटल है, तो this R two yellow minus this R one yellow, ये भी कितना है पांच, क्योंकि यहाँ पे उसने तीन बॉटल से कंपैरिजन करा है। ये जो आर वन की येलो थी उनका तीन से कंपेयर करा है, आर वन से, are to से और साथ में किससे देखो आर थ्री से। तो आर थ्री की कौन सी रेड बॉटल, तो R three red bottle minus this R one yellow bottle will give you this five. आ रही है बात समझ? तो I hope यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो अभी तक हमें और कुछ जानकारी नहीं मिल रही है, जो जो मिल रही है मैंने उसको इस फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। The ratio of number of green bottles in R two R three, red bottle in R three, देखो अलग अलग दिया है, green bottle in R two, red bottle in R three and pink bottles in R three are in one is to two is to one, ठीक है। तो यहां पे एक और चीज लिख लेते हैं हम, उसने दिया है देखो are to की ग्रीन इसको मैं रेड से लिख रहा हूँ, थोड़ा पेन चेंज कर लेते हैं, एक ही पेन से दिक्कत हो जाएगी नहीं तो। Are to की कौन सी है देखो, ग्रीन, तो R two green, this ratio. Next आपके पास है आर थ्री रेड, तो देखिए मैं कह रहा था are to की ग्रीन, आर थ्री की रेड और साथ में आर थ्री की पिंक, तो आर थ्री पिंक, इसका रेशियो कितना है, इसका रेशियो है one is to two is to one. तो आप देख पा रहे होंगे रेशियो कितना आ गया, one is to two is to one. ये आपके पास इन तीनों का रेशियो है। अब आगे चलते हैं, क्या लिखता है देखो, number of red bottles in R two is ninety percent of the number of red bottles in R three. So number of red bottles in R2 is this 90% of what? 90% of red bottle of R3. Done. यही इसने बोला है देखो, number of red bottles in R2 is 90% of red bottles in R3. So हमने ये चीज लिख दी, R2 की रेड जो बॉटल है वो 90% है किसका, R3 की जो आपकी ये R है, ध्यान रखना रेड बॉटल है, ठीक है। तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है अभी तक भी, देखो आपको कोई भी स्टेटमेंट जो है उससे कोई भी डाटा नहीं मिला है, ठीक है, एक भी डाटा आप नहीं निकाल सकते। अब आगे चलते हैं, अभी पूरा लिख लेते हैं इसको। देखो क्या क्या लिखा है अगले में, the ratio of number of pink bottle in R two, so pink bottle in R two, next yellow bottles in R three, so R three की येलो रेशियो में एक और है देखो, red bottles of R one, so R one red, इनका रेशियो दिया है, कितना दिया है, eight ratio nine ratio seven, eight ratio nine ratio कितना, सेवन। यहां तक कोई दिक्कत कोई शंका? I hope यहां तक किसी को कोई दिक्कत ना होगी, ठीक है। तो जो जो उसने स्टेटमेंट दी मैंने वो यहां तक लिख ली है। तो यहाँ से हमारे पास काफ़ी सारी स्टेटमेंट यहाँ पे मिल चुकी हैं, लेकिन अभी तक जो कनेक्शन मिलना चाहिए था एक का दूसरी स्टेटमेंट के साथ वो नहीं हो पाया है। तो यहाँ तक हम पहुंच गए, बस लास्ट लाइन बची, यहीं से सारा क्वेश्चन मुझे लग रहा है अब स्टार्ट होने वाला है। देखो कैसे, the total number of red bottles in R one and R three together is forty one. क्या कहता है, आर वन की जो रेड बॉटल है प्लस आर थ्री की जो रेड बॉटल है वो टोटल कितनी है, वो फोर्टी वन है। क्लियर। और एक चीज और बोलिए, from that R one has one bottle more than R three. और इसी इसी में बात हो रही है, ये जो आर वन और आर थ्री की जो रेड बॉटल है टोटल मिला के फोर्टी वन है, लेकिन जो आर वन की रेड बॉटल है वो आर थ्री की रेड बॉटल से कितनी है बताइए जरा, कितनी ज्यादा है, वो बीस ज्यादा है। तो आपने क्या करना है, फटाफट एक, एक तरीका समझा रहा हूं मैं आप लोगों को, यहाँ पे करना क्या है देखो, ये जो एक ज्यादा है ना, तो इकतालीस में से एक माइनस कर लो, कितना बच गया बीस। तो इधर बीस हो जाएंगे, इधर बीस हो जाएंगे, बीस इसके पास, बीस इसके पास। लेकिन अभी तो बराबर हुए ना, इकतालीस थे। उसने बोला है जो रेड के पास है, देखो रेड के पास जो आर वन का रेड है, सॉरी यहाँ पे from that R one has one bottle more than R three, जो आर वन है, आर वन की जो रेड है वो एक ज्यादा है किससे, आर थ्री से। तो भाई अगर दोनों बीस बीस आप ले रहे हो यहाँ पे, तो इसको इक्कीस लिखना पड़ेगा आप, तभी तो एक ज्यादा हुई। और जैसे ही ये बनाना, अब सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इसको मैं फिर से लिखता हूँ, देखो ये जो स्टेटमेंट थी इसको थोड़ा नीचे लिखते हैं, तो अब सारी चीज़ें आपकी सॉल्व हो जाएंगी धीरे धीरे। देखिए क्या कहता, आर वन की जो रेड है प्लस में आर थ्री की जो रेड है वो इकतालीस, साथ में ये एक ज़्यादा किससे, इससे। भाई एक ज़्यादा तो आपने कहा देखो बीस बीस अगर मैं दोनों को दे दूं तो चालीस होगा, इसका मतलब इसके पास कितनी इक्कीस आएंगी, तभी तो इक्कीस और बीस कितने हो गए इकतालीस। जैसे ये मिला आपको, अब क्वेश्चन सॉल्व है। अब क्वेश्चन जो है आप जो है सॉल्व कर पाओगे कैसे, देखो आप, अब हम इसको इंटरलिंक करते हैं जरा समझिए। आर वन की रेड इक्कीस आ गई, यहाँ पे आर वन की रेड इक्कीस दिया हुआ है, रेशियो में तो सात है ना, इस सात की वैल्यू इक्कीस, ये तीन गुना हो गया। तो जैसे ये तीन गुना, इसको तीन गुना कर लो, ये कितना आ गया देखो सत्ताईस, इसको तीन गुना कर लो, ये कितना आ गया ये चौबीस। तो जो जो वैल्यूज आपको मिल रही हैं यहां पुट कर लो। आर वन की रेड, ये रहा आर वन की रेड कितनी आ गई इक्कीस, आर थ्री की रेड कितनी आ गई बीस। अब आर थ्री की येलो कितनी आ गई देखो सत्ताईस, are to की पिंक कितनी आ गई चौबीस। समझ रहे हो, जो जो चीज यहां से मिल रही है इसको यहां पे लिखते रहो, ठीक है। अब आगे चलते हैं, और जो जो मिल रही है मैं उसको रब करता जा रहा हूं। यहां तक आपको I hope clear हो गया होगा, ठीक है। ये चीज क्लियर होगी, जिसको क्लियर नहीं हुई है वीडियो को थोड़ा सा पॉज करिएगा और रिवाइंड कर लीजिएगा थोड़ा पीछे। अब जो जो चीज मुझे मिल गई उसको मैं हटाता जा रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे जगह की थोड़ी कमी है। तो अल्टीमेटली हमें टेबल से मतलब है जी, जो जो कैलकुलेशन आपकी बन रही है वो हमने लिख लिया, नोट कर लिया, जिसकी जरूरत पड़ेगी उसका हम यूज कर लेंगे, ठीक है। अब देखो are to की रेड जो है बराबर है 90% ऑफ are three की रेड। आर थ्री की रेड मिल गई है, कितनी है बीस परसेंट है, सॉरी बीस है, तो 90% ऑफ 20, तो जब इसको सॉल्व करो कितना आएगा अठारह। ये क्या आ गया, ये are to की रेड आ गई, कितनी आ गई अठारह। Are to की रेड ये लिख ली तुमने अठारह। बात समझ आई। तो देखो एक जो चीज आपको यहाँ पे मिली एंड में, उसी से पूरा ये क्वेश्चन इंटरलिंक था। अब पीछे चलते हैं, यहाँ पे भी ये आपको मिल गया, टेबल में हमारी मिल गई वैल्यू। अब आगे चलिए देखो, ठीक है, आगे चलते हैं। आगे अब पढ़िए जरा, are to की जो क्या दे रखी है उसने ग्रीन, are three की रेड और आर थ्री की ही पिंक। तो are to की ग्रीन, आर थ्री की रेड और आर थ्री की जो पिंक है उनका रेशियो है one is to two is to one. हमें इसका पता है कितनी है, ये बीस है, तो जब ये बीस है तो ये ऑब्वियस सी बात है दस होगा, और ये भी कितना होगा, दस होगा। तो are to के जो ग्रीन है, तो are to का ग्रीन ये आ गया दस, और आर थ्री का जो पिंक है वो भी कितना आ गया, वो भी आ गया दस। ठीक है, बात समझ आई यहाँ तक, कोई शंका कोई डाउट? डन। तो इसको भी मैं रब कर लेता हूँ। अब ये चीज़ भी आपकी सारी हो गई इधर, ठीक है। अब अब क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, बस यही था इसमें। अगर ये डाटा आपको क्लियर है तो एक एक चीज़ जो है आपकी इंटरकनेक्टेड थी, बस लास्ट लाइन से आपको स्टार्ट करना था, लेकिन उससे पहले आपको ये सारी चीज़ें लिखनी पड़ती। एग्जाम में आपके पास ना रफ शीट होगी, ठीक है, तो उसमें सारी चीज़ें आपने बना लेनी है। यहाँ पे मुझे रफ करना पड़ रहा है तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लग रहा है, अदरवाइज इतना क्वेश्चन है नहीं अब ये बचा हुआ, ठीक है, ख़त्म हो गया। अब देखो, अब आर थ्री का रेड, ये आर थ्री का रेड ही तो है, ये बीस है, अरे तो ये बीस है, यहाँ पाँच आना चाहिए, कब आएगा भाई, जब ये पंद्रह होगा। ये बात समझ आई? तो जब ये पंद्रह, तो यहाँ पे लिख दिया आपने ये पंद्रह आ गया, कोई दिक्कत? अब समझना, ये तो पंद्रह ही है ना, येलो वाला तो पंद्रह आ गया, तो ऑब्वियस सी बात है जब are to ये पंद्रह है तो इसको कितना होना पड़ेगा, इसको बीस होना पड़ेगा, तभी तो बीस माइनस पंद्रह कितना आएगा, पाँच। तो are to की येलो, are to की येलो कितनी आ गई, ये बीस आ गई। और देखो ये are to पूरा हो चुका है आपके पास, समझ रहे हो। अब आगे चलते हैं जरा, आर वन की ग्रीन, तो आर वन की ग्रीन को भी कितना होना पड़ेगा, बीस होना पड़ेगा भी, समझ गए। तो ये टोटल आपके पास कुछ ऐसा जैसा टेबल बन गया यहाँ तक, और ये पूरी चीज़ें आपकी सॉल्व हो गई। अब ये बचा है और ये बचा है, ठीक है, वो कैसे निकलेगा तो समझिए जरा। ये मैं रब कर देता हूँ क्योंकि इसका काम इतना ही था। कोई भी दिक्कत होगी आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है, मैं आपको ये सारी चीज़ें क्लियर करके फिर से बता दूंगा, ठीक है जी। अब समझिए, आर वन की जो पिंक है माइनस आर वन की येलो कितना आ रहा है, वन आ रहा है। तो आर वन की येलो कितनी है, पंद्रह है, तो ऑब्वियस सी बात है इसको कितना होना पड़ेगा, सोलह। तो आर वन की पिंक सोलह आ गई, ये भी खत्म। अब ये बच गया सिर्फ। अब आर वन की पिंक सोलह है तो इसको कितना होना पड़ेगा, इसको फिर पंद्रह होना पड़ेगा। तो ये अगर पंद्रह है तो सोलह माइनस पंद्रह कितना बनेगा, एक बनेगा, समझ गए। तो पूरा टेबल आपके पास है। अब एक बारी उसने क्या बोला था ध्यान रखिएगा, the number of bottles in each row is same. ये एक बार ये चेक कर लो क्या सेम आ रही है तीनों में, बस फिर हम आगे चलेंगे। तो ऐड करना जरा, बीस सोलह छत्तीस, छत्तीस और पंद्रह कितने हो गए, इक्यावन, इक्यावन और इक्कीस कितने हो गए, सेवेंटी टू।
आगे देखते हैं, 24 और 18 कितने हो गए, 42, 42 और 20 देखो कितने हो गए, 62 और 10 72, बिल्कुल मैच कर रहे हैं। तीसरा देख लीजिए, 20 10 30, 27 और 15 कितने हो गए, 42, 42 और 30 कितने हो गए, बिल्कुल 72। तीनों मैच कर रही हैं, इसका मतलब जो आपने यहाँ पे की बातें वो सारे के सारे बिल्कुल क्या थी, सही थी। और जैसे ही आपका ये टेबल बना, अब सिर्फ आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं और कुछ नहीं करना, ठीक है। तो क्वेश्चंस के आंसर देने, क्वेश्चंस अब अगले पेज से स्टार्ट हैं। तो ये टेबल आपने क्या करना है, अपनी रफ शीट या जो भी आप कॉपी लेके बैठते हो, देखो जब भी ये DI सॉल्व कर रहे हो या जो भी हम रीजनिंग की क्लास करा रहे हैं, सबसे पहले आप नोटबुक लेके बैठिए। जब भी नोटबुक लेके बैठते हो तो सबसे पहले वीडियो को पॉज कर लो और फटाफट क्या करो, खुद से उसको सॉल्व कर लो, और फिर जो भी आपका उसके बाद वीडियो है उसको प्ले करिए और देखिए जरा कि आपका मैच कर रहा है उसके साथ, ठीक है। तो क्वेश्चन खत्म हो चुका है, बस यहीं तक था। अब आगे क्या करना है, आगे तो बस सॉल्व करना है हमें, ठीक है। अब पहले प्रश्न पे आते हैं जरा, सबसे पहले दो पे नहीं तो पहला प्रश्न क्या कहता है देखो, if the two bottles taken from R2 then find the probability of getting at least one pink bottle. Okay, देखो पिंक कितनी है, 24 है इसमें भाई, जो R2 की पिंक है वो कितनी है, वो 24 है। अगर मैं बात करूं टोटल की R2 की, तो R2 का टोटल कितना है, 72। अगर मैं प्रोबेबिलिटी की बात करता हूं, अगर आप लोगों को कुछ प्रोबेबिलिटी का याद है तो प्रोबेबिलिटी होता है number of favorable outcomes, number of favorable outcomes divided by total outcomes. क्या होता है, टोटल आउटकम। तो यहां पे देखिए आपके पास क्या है, 24 जो है वो पिंक बॉल है, लेकिन आपको 24 ये नहीं निकालना है कि कितनी है प्रोबेबिलिटी है पिंक बॉल की। उसने बोला है कम से कम एक पिंक बॉल वहां से आए, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है। तो एटलीस्ट का क्या मतलब होता है, ये ध्यान से समझिए। एटलीस्ट वन मीन्स कम से कम एक, कम से कम एक तो होना चाहिए भाई, कम से कम कितना होना चाहिए, एक। इसका मतलब इसमें क्या नहीं आ सकता, इसमें जीरो वाला इंक्लूड नहीं होगा, बाकी सब आएंगे। कम से कम एक तो एक तो होगा ही, 2 3 4 5 से लेके जितने भी कितने बॉल हैं टोटल पिंक 24 तक हैं। तो सिर्फ जीरो वाले को छोड़ के बाकी सब इसमें इंक्लूड होंगे। तो जिसने प्रोबेबिलिटी की क्लास लगाई है मेरी, उसको ये पता है, क्लियर है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मैं हिंट दे देता हूँ। देखो टोटल जो यहाँ पे बनता है ना, टोटल बनता है this zero plus one. Zero का मतलब क्या है, वहां पे देखो कितने केस बन सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे केस बनेंगे 25। पहला केस जिसमें जीरो पिंक बॉल है, ये एक ऐसा भी केस हो सकता है। दूसरा केस बनेगा जिसमें तुमने सिर्फ एक ही पिंक बॉल निकाली, दो जो are to थी, रो टू थी। तीसरा केस हो सकता है तुमने सिर्फ वहां से दो पिंक बॉल निकाली, फिर तुमने तीन निकाली, फिर तुमने चार, फिर पांच, और ऐसे करते करते कहां तक, 24 तक। तो 24 तो ये हो गए, एक ये 25वां केस है।
तो अगर अगर इन सबको मैं मिला दूं तो इन सब की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो टोटल के बराबर होगी। और अगर प्रोबेबिलिटी का आपको सही से ज्ञान है तो टोटल जो प्रोबेबिलिटी होती है वो कितनी होती है, वो एक होती है। कितनी होती है जी? एक होती है। बात समझ आई? टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी होती है? एक। तो I hope इतनी चीजें आपको क्लियर है। अब समझिए मैं क्या कह रहा हूं, देखो कलर चेंज कर लेते हैं। मैंने कहा जो टोटल आपका है वो बनेगा none plus one plus two and so on, कहां तक? चौबीस तक। मुझे कौन सा निकालना है? मुझे निकालना है देखो एटलीस्ट वन पिंक, कम से कम एक तो होनी चाहिए भाई। इसमें एक है, इसमें तो नहीं है, इसमें एक है और बाकी सब में एक है। मतलब ये सब निकालने हैं आपको कि जो एक की प्रोबेबिलिटी है, एक पिंक बॉल आने की, फिर दो पिंक बॉल आने की, फिर तीन की, फिर चार की, फिर चौबीस की। तो ऐसे करते करते ये सब निकालोगे और फिर इन सबको ऐड कर लोगे और ऐड करने के बाद जो आएगा वो क्वेश्चन का आंसर होगा। लेकिन मैंने कहा जरा ध्यान से सुनिए, अगर ये नन भी तुम इसमें प्लस कर दो तो टोटल बन जाएगा। फिर मैंने क्या कहा कि अगर क्या करो ये टोटल में से ही तुम नन माइनस कर लो तो तुम्हें भी यही तो मिलेंगे सारे। ये क्या है सारे के सारे, इन सब में एटलीस्ट एक पिंक बॉल तो है ही। बात समझ आई? तो जब भी तुमसे एटलीस्ट वन पूछता है हमेशा क्या करना होता है, टोटल माइनस नन निकाल लीजिए, क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा। क्या कहा मैंने? तो फंडा ध्यान रखिए, अगर आपको एटलीस्ट वन निकालना है ना, एटलीस्ट वन क्या आएगा? आएगा जी टोटल माइनस कितना, नन। तो टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी है? तो वो तो वन है, नन की कितनी है अभी? एक भी पिंक बॉल नहीं चाहिए। तो अब समझिए इधर टोटल कितने बॉल हैं? 72, उनमें से पिंक कितने हैं? 24। तो कितने पिंक नहीं है, तो मतलब बाकी ये सब है ना रेड येलो ग्रीन, तो कितने हो गए टोटल? तो आप बोलोगे सर पिंक अगर 24 है तो अदर्स कितने हैं? अदर आपके 48 हैं, तभी तो मिला के कितना बना, तभी तो मिला के टोटल 72 बने। तो समझ गए ना यहां से। अब देखिए यहां से आप देख पा रहे होंगे कि ये बनेगा पिंक जो आपके पास है वो 24 थे, अदर्स कितने थे? अदर आपके पास 48 थे और टोटल बने कितने? 72। अब मुझे देखो ये चाहिए ना अदर्स वाले, पिंक वाला तो नहीं चाहिए क्योंकि वन माइनस नन निकालना है, मतलब जिसमें एक भी पिंक बॉल नहीं है, और निकालनी कितनी है देखो, if two balls sorry two bottles are taken from R two, तो दो बॉटल आपको are to से निकालनी है, तो टोटल कितनी है are to में जो पिंक के अलावा है, तो पिंक के अलावा टोटल are to में कितनी है देखिए, पिंक के अलावा are to में है आपके पास दिस 48, तो 48 C two divided by this What 72 C two. ये इस क्वेश्चन का आंसर बनने वाला। कितना आएगा? One minus forty eight C two divided by this seventy two C two. बात समझ आई या नहीं? कोई दिक्कत कोई शंका है इसमें? अब ये कितना बनेगा तो देखते हैं जरा इसको, बाकियों को मैं थोड़ा डिलीट मार देता हूँ, ठीक है, इसको रब कर लो। तो बस इतना सा क्वेश्चन का आंसर आपको मिलने वाला है। अगर आपकी प्रोबेबिलिटी क्लियर है ना तो ये जो मैंने इतना सब समझाया ये करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए था जिनको प्रोबेबिलिटी क्लियर नहीं थी। अदरवाइज क्वेश्चन का आंसर यहीं पे आ जाएगा, ठीक है, इतने में ही क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। एटलीस्ट वन का मतलब है टोटल माइनस नन, मतलब one minus forty eight C two divided by this seventy two C two. कैसे बना फोर्टी एट सी टू और ये तो मैंने आपको सारी चीजें वो समझा दी। अब ये क्या बनेगा तो ये बनता है, आप लगा लीजिए क्लास, ये बनेगा actually forty eight into this forty seven divided by this seventy two into में दिस सेवेंटी वन। कैसे बनता है तो जो एन सी आर होता है ना वो होता है N factorial divided by n minus r factorial into this r factorial. अब मैं बात करूं फोर्टी एट सी टू की तो आप बोलोगे देखो जी forty eight factorial divided by this forty eight minus two, how much forty six into this two factorial. So will get forty eight into this forty seven into this forty six factorial divided by this forty six factorial into में दिस टू फैक्टोरियल, ये कैंसिल आउट। अब मेरे पास ये बच रहा है, ये बच रहा है forty eight into forty seven divided by two factorial, तो नीचे भी तो यही होगा ना seventy two into seventy one divided by two factorial, तो टू फैक्टोरियल से टू फैक्टोरियल कैंसिल आउट है, तो अल्टीमेटली ये तुम्हारे पास बचने वाला है। देखो जी 24 से दो बार कटेगा, 24 से तीन बार कट गया। अगर मैं इसकी बात करूं तो वन माइनस ये 94 है और ये कितना है सात इक्कीस, ये 213 है। कुछ ना करिए, 213 में से 94 माइनस कर लो बस। तो जैसे ये सॉल्व करोगे 13 में से 4 गए 9 बनेंगे देखो, और यहाँ पे बचा आपके पास 20, 20 में से 9 चले गए, कितना बच गया 11 बच गया, तो 119 आपके पास ये आने वाला है, ठीक है। तो बनेगा जी 119 बटे में 213 और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। कितना आएगा 119 बाई 213, तो नन जो है इस क्वेश्चन का आंसर है। I hope ये चीज क्लियर हुई होगी। तो देखिए जरा, काफी अच्छी है डीआई आपकी भी, ठीक है, क्योंकि इसमें देखो प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन भी आपसे वो पूछ रहा है, तो कुछ भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा आपको सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर होने चाहिए। चलिए I hope ये क्लियर होगा। Move to the next question. What is next question? What is the ratio of number of red bottles and number of green bottle in all the three rows? Okay, red in all divided by this green in all, ये आपको फाइंड आउट करना है। ये रेशियो दिया हुआ है, तो रेड इन ऑल, ठीक है, पहले रेड ऑल कर लेते हैं। तो रेड जो है ऐड कर लो सबको, कितना बना, ये बना 20 और 21 41, या ऐसे कर लो इसको दे दो 19, तो 60 59, ठीक है, रेड बन गया 59, ग्रीन कितना है तो ये बना 20, 10, 30 और 15 45। तो आप देख पा रहे होंगे रेड जो था ऑल वाला 59 और ग्रीन वाला कितना था 45 था, तो forty nine, sorry fifty nine by forty five ये क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। डन। तो 59 by forty five is the right answer. बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, पिछले वाला थोड़ा टफ था, बस टफ भी क्या था, जिसको प्रोबेबिलिटी आती है बिल्कुल आसान था वो। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। The number of pink bottle in R1 and R2 together is approximately what percent more or less than the number of yellow bottles in R2. तो अगर मैं इसमें फॉर्मूला लिखना चाहूं तो R1 pink plus R2 pink minus minus this R2 yellow, और वाइस वर्सा भी हो सकता है, हो सकता है ये ज़्यादा हो तो उसमें से माइनस कर लेना है, और मोर और लेस लिखा है ना देखो यहाँ पे, डिवाइडेड बाय, देखो कंपैरिजन तो इसी के साथ हो रहा है तो कंपैरिजन इसी के साथ करना है, और इनटू में क्या कर लेना है, इनटू में तुमने ऊपर 100 कर लेना है। तो ये एक्चुअली तुम्हें निकालना है। तो आर वन और are to की जो पिंक है वो are to की येलो से कितनी कम और ज़्यादा है, तो देख लेते हैं। आर वन और are to की पिंक, तो ये आर वन और are to की पिंक 24 और सोलह कितने हो गए, सोलह प्लस चौबीस, आर वन और are to की पिंक कितनी आ गई, चालीस आ गई। R one pink plus R two pink, clear. और अगर मैं आप बात करूं यहां पे are to की येलो की, तो are to yellow कितनी दे रखी है देखिए, वो बीस है। तो अब आपसे पूछा है कि ये जो ये वाली है ये इससे कितनी कम या ज़्यादा है, तो आपको दिख रहा है चालीस है वो बीस है, तो ज़्यादा ही है, कितनी ज़्यादा है जी, बीस ज़्यादा है। तो पुट कर लेते हैं जरा अब इसमें, तो बनेगा चालीस माइनस बीस डिवाइडेड बाई बीस और गुना में कितना, सौ। तो तुम देखोगे तो बनेगा बीस बटे बीस गुना में सौ, इससे कैंसिल, तो इसका मतलब सौ प्रतिशत इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन का आंसर है। समझ आई बात? तो I hope ये चीज क्लियर होगी। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है देखो, find the average number of green bottles in all the given rows. तो एवरेज निकालना है, एवरेज क्या होता है देखो, सम डिवाइडेड बाय नंबर। फटाफट क्या करिए, नंबर तो तीन ही आएगा, तीन से आपको डिवाइड करना है। सम कर लीजिए ग्रीन बॉटल का, ग्रीन बॉटल का I think हमने यहाँ किया है, देखो कितना है वो पैंतालीस है, बाकी आप टेबल में देख लीजिएगा, ये टेबल में वो पैंतालीस बनेगा। तो जब ये पैंतालीस बनेगा, पैंतालीस बटे तीन फटाफट कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, क्वेश्चन का आंसर है। समझ गए, कोई दिक्कत इसमें नहीं होने वाली। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं फिर आज के। What is the difference between total pink bottle and total yellow bottle. बहुत आसान सा है, डिफरेंस आपको निकालना है, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। मुझे कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा।
This one is your homework. तो कमेंट सेक्शन में फटाफट मुझे आंसर बताइएगा। और देखिए अगर वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ भी हमें सब्सक्राइब करिए, क्योंकि रोज़ ऐसे वीडियो आपको मिलेंगे। एक रीजनिंग का मिल रहा है, एक आपको अल्टरनेट डे पे किसका मिलेगा, क्वांट का मिलेगा। हम ट्राई कर रहे हैं कि थोड़े टाइम बाद ये रेगुलर क्लासेस कर ली जाएं, पर अभी थोड़ा चल रहा है इसके ऊपर काम, ठीक है। तब तक के लिए जो भी ये आ रहा है इसको बिल्कुल पढ़ते रहिए, बिल्कुल to the exam, to the जो एग्जाम में आती है चीज़ें वो टू द पॉइंट हम बता रहे हैं, ठीक है। कोई एक्स्ट्रा चीज़ इसमें नहीं बताई जा रही है। तो एक एक चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए, तब जाके आप एग्जाम क्लियर कर पाओगे। आई होप ये चीज़ क्लियर हो रही होगी। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, ठीक है, इन सभी बातों का। तो चलिए फिर, अगर वीडियो पसंद आएगी तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा हमारे चैनल को। रोज़ आपको इसी तरह के वीडियो देखने को मिलेंगी। कोई अगर हमसे जुड़ना चाहता है तो Facebook पेज KD ka Funda पे भी जुड़ सकता है, या टेलीग्राम ग्रुप पे भी वो हमसे जुड़ सकता है। चलिए, थैंक यू वेरी मच।